Welcome to Ankit Chaudhary education और आज के क्लास में हम इक्वेशन ऑफ लाइन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक्सरसाइज 10.2 में आपके काम आएगा। तो स्टार्ट करते हैं equation of line, right guys. Equation of line होता क्या है इसको समझिए सबसे पहले। तो इक्वेशन ऑफ लाइन को जानने के लिए आपको एक बात समझना पड़ेगा कि इसकी ज़रूरत ही क्यों पड़ी, ठीक है, क्यों इक्वेशन ऑफ लाइन की नीड हुई हमारे लिए। तो देखो, इक्वेशन ऑफ लाइन का बेसिक मतलब ये होता है कि किसी भी लाइन की डिटेल इन्फॉर्मेशन अगर आप निकाल के रख देते हो तो उसे कहा जाता है equation of line. For example, ये Straight Line अगर मैंने आपके सामने ड्रॉ किया, सपोज कीजिए कि एक Straight Line मैं ड्रॉ करता हूँ, for instance this is the straight line, right. अब इस Straight Line के क्या-क्या डिटेल्स आपको शुरू-शुरू में पता होंगे। स्टार्टिंग में ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसका ये पॉइंट पता होगा, राइट। यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ एक्स वन और वाई वन, एंड ये वाले पॉइंट पता होंगे आपको। दो चीज़ें हो सकती है, ठीक है, या तो दोनों पॉइंट्स पता हो। अच्छा, दूसरा कंडीशन ये भी है कि हो सकता है कि आपको इस Straight Line का पॉइंट के साथ साथ इसका स्लोप भी मालूम हो। This is the slope, ठीक है। तो आपको पॉइंट्स भी पता होंगे और आपको स्लोप भी पता होगा। इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शायद आपके पास नहीं हो एक लाइन के संदर्भ में हम बात करें तो। तो अगर आपको पॉइंट पता है और स्लोप पता है तो आपको अगर उस लाइन की डिटेल बतानी है तो आपको उसके लिए इक्वेशन बनाना पड़ेगा उस लाइन का, ठीक है। And that is all about equation of line. वो एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देता है किसी भी Straight Line का, डिटेल इन्फॉर्मेशन हमें शेयर करता है, राइट। अब हम कैसे बनाते हैं कि इक्वेशन ऑफ लाइन, ये हम सीखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए, अगर आपके पास इस तरीके का कोई Straight Line है जहाँ पे दो पॉइंट्स दिए हुए हैं और ये स्लोप गिवन है, तो उसको कहते हैं equation of line in the case of slope of a line, यानी कि स्लोप ऑफ अ लाइन की मदद से आप इक्वेशन ऑफ निकाल, लाइन निकालेंगे। तो चलिए निकालते हैं इसको। सिंपल है, आपको स्लोप ऑफ लाइन तो पता ही है कैसे लिखते हैं, वो लिखते हैं y, y two minus y one divided by x two minus x one is equal to m. This is the slope of line. अब आप यहाँ पे मुझे एक बात बताइए, इसे तो मैं वाई वन एक्स वन और वाई वन रहने दूंगा, बट इसको मैं एक्स और वाई रख, रख दूंगा instead of x two and y two, ठीक है। अब एक्स टू और सॉरी वाई टू की वैल्यू क्या हो गई, वाई, तो वाई माइनस वाई वन हो जाएगा यहाँ पे, ना कि y two minus y one. तो यहाँ पे मैं इसे इरेज कर देता हूँ इस वाई टू को, और इस एक्स टू को भी सिमिलरली इरेज कर देता हूँ, ठीक है। आप समझ गए, एक्स टू की जगह एक्स आ गया और वाई टू की जगह वाई आ गया। कराइए इसे क्रॉस मल्टीप्लाई और आपके पास आ जाएगा इक्वेशन ऑफ लाइन। तो चलिए शुरू करते हैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कराना। देखिए y माइनस वाई वन तो अपने पास ही रहेगा, is equal to M और x minus x one आ जाएगा, and that is the slope of line. समझ गए इस चीज़ को। बहुत इंपॉर्टेंट ये होता है इसमें कि किसी भी इक्वेशन के अंदर जब भी किसी का इक्वेशन बनाते हैं उस इक्वेशन में एक्स एंड वाई होना इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे एक्स टू और वाई टू हो जाता तो वो पॉइंट हो जाते, फिर आप इनकी वैल्यूज पुट कर लेते और फिर वो इक्वेशन नहीं आता बल्कि एक कांस्टेंट निकल के आता। जब सबकी वैल्यू पता होती यहाँ पे तो कांस्टेंट बन जाता, बट यहाँ पे अब आपको वाई और एक्स की वैल्यू नहीं पता रहेगी और वही होगा आपका equation of a straight line, ठीक है।
अब अगर आपके पास दूसरा कंडीशन दिखाऊं मैं आपको, तो टू पॉइंट फॉर्म, यानी कि आपके पास दो पॉइंट है स्ट्रेट लाइन का, एक ये पॉइंट है और एक सी पॉइंट है, ए एंड सी, ठीक। इसके बीचों बीच मैंने कहीं एक बी पॉइंट डाला है जिसको मैंने एक्स एंड वाई माना है, again X two Y two नहीं, एक्स और वाई। तो ये ए पॉइंट है आपका एक्स वन वाई वन और बी पॉइंट है, सी पॉइंट है आपका X two and Y two. चलिए मुझे एक बात बताइए, अगर मैं स्लोप निकालूं तो स्लोप जो है वो ये वाला जो आपका स्लोप है वो ए बी लाइन के लिए भी वही रहेगा और ए सी लाइन के लिए भी वही रहेगा, चाहे लाइन इतना ही बड़ा क्यों ना हो, चाहे लाइन इतना बड़ा हो जाए, स्लोप तो यार वही रहेगा, बेंड तो उतना ही होगा। बीसी तो बात ही अलग है क्योंकि बीसी तो एक लाइन ही नहीं है, क्लियरली यहाँ पर टच ही नहीं कर रहा, ठीक है, तो बीसी तो कहीं एयर में एक लाइन हो जाएगा। बात करते हैं ए बी, उसका भी स्लोप सेम है और ए सी का भी स्लोप सेम है, तो क्यों ना हम ए सी और ए बी के स्लोप को आपस में इक्वल रख दें, ठीक है, तो रखते हैं। चलिए जब स्लोप ऑफ ए बी निकालेंगे आप तो वो आएगा आपका y माइनस में y one divided by x two minus में एक्स वन, ठीक है, यही होता है y two minus y one, तो वाई टू की वैल्यू वाई है और एक्स टू की वैल्यू एक्स है। चलिए is equal to slope of A C भी इसी तरीके से निकालिए, एक y two minus y one divided by x two minus x one. अब यहाँ पे वाई टू जो है वो वाई टू ही है, ठीक है, वाई नहीं है, तो अब इसको आप करा लीजिए आप क्रॉस मल्टीप्लाई, इस वाले वैल्यू को भेज दीजिए उधर। तो चलिए हम कराते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। ओके, तो यार यहाँ पे लिखते हैं y माइनस का y one is equal to x two minus का एक्स वन, यहाँ पे आ जाएगा आपका y two minus y one divided by x two minus x one, ठीक है, ये बन गया आपका slope of line two point form में, ठीक। ओके सॉरी, ये बन गया आपका equation of line two point form में। चलिए अगला है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। देखो गाइस, इंटरसेप्ट का मतलब होता है कि कभी भी एक स्ट्रेट लाइन वाई एक्सिस को जिस भी सेक्शन पे कट करती है उसे कहते हैं इंटरसेप्ट। तो ये स्ट्रेट लाइन पर्पल कलर का इस ग्रीन कलर के वाई एक्सिस को इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे जिसका नाम मैं मेंशन करने जा रहा हूँ आपके आगे, इसका नाम मैं मेंशन कर देता हूँ ए, ए पॉइंट पे कट कर रहा है ये स्ट्रेट लाइन। तो यार ये जो पॉइंट आएंगे ना, ये पॉइंट आएंगे आपके इंटरसेप्ट के। अब इस पे ध्यान से पॉइंट प्लॉट कीजिए, एक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो होगी, वाई की वैल्यू मैं कुछ भी मान लेता हूँ, फिलहाल एक वेरिएबल मान लिया सी, सी कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलिए अब इसकी मदद से हम ड्रॉ करते हैं अपना इक्वेशन ऑफ लाइन, मतलब लिखते हैं। तो कैसे निकलेगा, ये होता है y is equal to m x plus में c, ठीक। ये एक डिराइव्ड फॉर्मूला है जहाँ पे x का मतलब है स्लोप और c का मतलब है इंटरसेप्ट। c का मतलब क्या है, इंटरसेप्ट। और इंटरसेप्ट मैं बता चुका हूं कि एक ऐसा पॉइंट जहां y axis cut हो रहा हो, तो y axis cut हो रहा हो लाइन के द्वारा, उसे इंटरसेप्ट कहते हैं। तो यार ये आ गया इक्वेशन स्ट्रेट लाइन का स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में, ठीक है। इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को ध्यान में रख के हमें आगे एक्सरसाइज 10.2 के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।